नमस्कार, मैं हूं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में यूं तो हर त्योहार ही धूमधाम से मनाए जाते हैं, लेकिन एक त्योहार ऐसा भी है जिसका अमूमन हर बिहारियों को इंतजार होता है। और अब यह त्योहार सिर्फ Bihar ही नहीं बल्कि देश विदेश में अपना पहचान बना चुका है। जी हाँ, ये वही त्योहार है जिसमें परिवार के सभी सदस्य एक छत के नीचे जुटते हैं। आस्था और भक्ति भावना, प्रेम सद्भाव का माहौल बना रहता है। आप भी सही समझ रहे हैं, यह त्योहार है छठ पूजा, जिसकी हम बात कर रहे हैं। Bihar का सबसे लोकप्रिय त्योहार और लोक आस्था का मिसाल छठ का त्योहार अब नजदीक है, क्योंकि Diwali खत्म होते ही छठ की तैयारी शुरू हो जाती है। यह पर्व मुख्यतः Bihar, Jharkhand और पूर्वी उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। हालांकि अब दूसरे राज्यों में भी छठ पर्व मनाने का प्रचलन बढ़ा है। इतना ही नहीं, परदेश विदेश में रह रहे लोग भी अपनी संस्कृति को निभाते हुए छठ पर्व करते देखे जा सकते हैं। इस महापर्व में महिला पुरुष व्रती को 36 घंटे का निर्जला उपवास रखना पड़ता है। चार दिनों तक चलने वाले छठ पर्व को लेकर बहुत सारे लोगों के मन में तारीख को लेकर कंफ्यूजन होगा। ऐसे में इस वीडियो में हम आपको चार दिवसीय छठ पर्व के सभी दिनों के बारे में विस्तार से बताने वाले हैं, जिसके तहत हम आपको तारीख और समय के बारे में विस्तार से बताएंगे। हिंदू कैलेंडर विक्रम संवत के अनुसार छठ कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाया जाता है। छठ की शुरुआत नहायखाय से होती है। यह दिन पर्व का पहला दिन होता है। इस बार नहायखाय 8 नवंबर 2021 को है। यह दिन सोमवार पड़ रहा है। नाम के मुताबिक ही नहायखाय वाले दिन व्रती महिलाएं या पुरुष पवित्र जल से स्नान करके और पूजा करने के बाद खुद से नहायखाय का प्रसाद यानी कि खाना बनाते हैं, जिसके बनने के बाद वे उसे ग्रहण करते हैं। साथ ही परिवार के अन्य सदस्य भी नहा धोकर सात्विक आहार ग्रहण करते हैं। इस दिन सात्विक और सादा खाने का रिवाज है। मुख्य रूप से कद्दू, चना की दाल, अरवा चावल इस दिन खाया जाता है। इसके अगले दिन खरना होता है। इस बार खरना का महत्वपूर्ण पूजा 9 नवंबर दिन मंगलवार को है। आपको बता दें कि छठ पूजा का यह दिन व्रत वाला होता है। खरना वाले दिन व्रती महिला पुरुष पूरे दिन व्रत में रहते हैं। रात में साफ सफाई से गुड़ की खीर खुद से बनाने के बाद उस खीर को ग्रहण करते हैं, जिसके बाद अगले 36 घंटे तक कठिन निर्जला व्रत शुरू हो जाता है। खरना के अगले दिन सूर्य षष्ठी का दिन होता है। इस दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य समर्पित किया जाता है। सांझ अर्घ्य का दिन इस साल 10 नवंबर को है। यह दिन बुधवार को पड़ रहा है। इस दिन डूबते हुए सूर्य के साथ साथ छठी मैया की पूजा की जाती है। इसके अगले दिन अहले सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। यह दिन 11 नवंबर गुरुवार को रहने वाला है। उगते हुए सूर्य को अर्घ्य समर्पित करने के साथ ही व्रत संपूर्ण होता है और इसी के साथ व्रती के 36 घंटे का निर्जला उपवास भी संपन्न होता है और फिर पारण के साथ ही लोक आस्था का महान पर्व छठ संपूर्ण हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।